नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि धनु राशि वालों का आज का दिन यानी कि ग्यारह जुलाई दो हज़ार बीस का दिन कैसा बीतेगा। आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन होगा, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का शुभ रंग, शुभ अंक और उपाय है, तो आप उसे भी देखें, सुनें और आजमाने का प्रयास करें। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इसके बाद वीडियो को आप सुने। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके प्रेम संबंध के बारे में। मित्रों, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आज का दिन आपके लिए सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आज के दिन किसी और व्यक्ति की बातों को सुनकर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के बारे में कोई भी राय बिल्कुल भी ना दें, अन्यथा हो सकता है किसी और व्यक्ति के वजह से आज के दिन आपका प्रेम संबंध कमजोर हो जाए, खराब हो जाए। इसके बाद है आपका कामकाज। मित्रों, कामकाज के दृष्टिकोण से आपका समय अच्छा रहने वाला है। आज के दिन से अगर आप नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को शुरू करने के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ अवश्य देगा। वैसे अगर आपके वैवाहिक जीवन की ओर देखा जाए तो वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय अच्छा नहीं बीतने वाला है। आज के दिन हो सकता है तो आपका जीवन साथी किसी बात को लेकर परेशान रहेगा और इस वजह से आज के दिन आपका दाम्पत्य जीवन, आपका वैवाहिक जीवन खराब हो जाएगा। इसके बाद है आपका घर परिवार। तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे सही रहेगा। आज से पहले अगर आपके घर परिवार में किसी व्यक्ति के साथ आपका संबंध खराब हो गया था, कमज़ोर हो गया था, तो आज के दिन अपने संबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें। इसके बाद है आपका धन संपत्ति। मित्रों, पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा। आज के दिन अगर अपने फिजूल के खर्चों पर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो आने वाले वक्त में आपको पैसों की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
वैसे अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय अच्छा नहीं रहने वाला है। आज के दिन अपने मन से आप नकारात्मक भावनाओं को, नकारात्मक विचारों को दूर कर दें। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार हो जाएगा। आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ यानी कि नाइन। आज के दिन आपके लिए शुभ रंग है भूरा और सलेटी। दोस्तों, आज के दिन अपने समय को बेहतर बनाने के लिए आप दूध और दही का सेवन करें। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आज के दिन आपका समय शानदार हो जाएगा और कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद। जय सिया राम।